हेलो इस्टुएंट्स मैं असिस्टेंट प्रोफेसर कमलेज बढ़गी यहां मेरिकल सुथा कॉलेज जिन्दुरी आज मैं MS Access जो की DCA और PGDC FASM के स्टुएंट्स का सब्जेक्ट है उनका आज लास्ट यूनिट का टॉपिक लेकर के आया हूँ जो की पेपर में बहुत एक् तो रिपोर्ट जो की आप जानते हैं जिस तरह हम डेली लाइप में कई सब कई बार यूज करते हैं तो रिपोर्ट एक ऐसा हमारे पास डिस्प्ले है डेटा को इस तरह से रिपोर्ट में डिस्प्ली कराया जाता है जिससे हमें उस डेटा के बारे में पूरी जानकारी एक दिखता है और बेसिकलyorsun परोट परियोग करते हैं और बढ़बार में और बेसिकली है नहीं को डेटा दिखाना हो यह जो है इसका यूज़ करते हैं यह नहीं को लिए यूज़ करते हैं उस une पूरी टेबल का हम यह समरी दिखाता है इसनों 1 मेंपनेट topics का title heading देते हैं अभी आप देखेंगे वीडियो में किस तरह से report को use करते हैं तो header उपर वाला part होता है सबसे नीचे वाला part होता है वो footer होता है और जो beach का portion होता है detail detail section सबसे main area होता है जहां पर हम अपने पूरी fields को देखते हैं पूरा data हमको beach वाले field में दिखाई देता है तो beach का जो area है detail के रूप में जानते हैं उसमें हम अपने पूरे database को देखते तो तीन प्रमुक पार्टों में report को बनाया गया है यहां पर मैंने types भी आपके लिए यहां पर बना दिये हैं पांच प्रकार के मुक्ता हमारे पास report होती है एक होती columnar report columnar report यह ज्यादा तर fin in the blank style में होती है जिसमें एक right side में आपके पास labels होते है नेम लिखा है उसके सामने name उसके सामने खाली स्थान है फिर father's name mother's name date of birth तो जिस तरह से हम कहीं पर कोई form भरते हैं तो इस form का जो style होता है उसे हम columnar report कहते हैं तो columnar report होता है tabular report ऐसा report होता है जिसमें हमारा data table के रूपे होता है सारे records वहां पर दिखाई देते है टेबल के रूपे हमारा data इसमें दिखाई देता है justified जो एक तरीका है वो columnar और tabular report दोनों report का combination है justified तो justified में हमारा data center point में दिखाई देता है सबसे ज़्यादा use किया जाता है बहुत easy भी है एक और होता है report single table report जब हम किसी एक table से report त्यार करते हैं तो वो single table होती है और अगला है पांचवा है multi table report जब हम एक से अधिक table से data लेकर के और report त्यार करते हैं तो वो multi table report होता है तो ये report का बहुत basic है report को कैसे print करते हैं उसका कैसे preview देखते हैं और किस तरह से layout chain करते हैं ये सब मैं आपको practical के वीडियो में दिखा रहा हूँ तो आप इस वीडियो को देखें इस वीडियो में जो मैंने यहाँ पर topic दी है उस topic को आप लिखें ये report का ये वाला question definitely exam में पूछा ही जाता है तो आप सब इसकी तयारी करें और बहुत सुन्दर तरीके से इसको लिखने और सीखने की आप सब habit डालें तो ये report जो कि 5th unit का सबसे important topic है इसी में से पूछा जाता है तो access का आज यहाँ पर 5th unit का वीडियो के साथ मैं मैं यहाँ पर access यहीं पर समाप्त गरूँगा इसके बाद मैं किसी और subject का वीडियो आप सभी के लिए लिए कर गया हूँ आपको यह topic समझ में भी आया होगा पसंद भी आया होगा अगले वीडियो में देखें किस तरह से हम access में report को use करते हैं थैंक यू